हे गाइस, तो स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल जिसका नाम है krackofficer. जी हाँ, मैं आज फिर से आ चुका हूं। मैंने इससे पहले क्लास टेंथ की अगर बात करूं तो coordinate geometry में करा रहा था, ठीक है, जिसमें मैंने उसका basic concept, पहली वाली वीडियो जिसने नहीं देखी है वो देख ले। Basic concept, distance formula, graph पे प्लॉटिंग और आपका सेक्शन फॉर्मूला, ये चारों एक ही एक ही वीडियो मैंने कवर कर दिए हैं, ठीक है। अब मैं इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस बनते हैं जो कि इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है, उसको आज कवर करने वाले हैं। सो, पहला क्वेश्चन यहां पे लिखा है, इसको देखते हैं क्या लिखा है मैंने। So that the points A A minus A minus A और minus three minus root three A और रूट थ्री ए, ये तीन कोऑर्डिनेट मैंने लिखे हैं यहाँ पे, are the vertices of an equilateral triangle. Equilateral triangle की कोऑर्डिनेट है ये, वर्टिसेस हैं ये। हमें और निकालना है इसका एरिया। सबसे पहले मैं ये बात कर, बता देता हूं आपको, हमने पहला वाला वीडियो जिसने नहीं देखी वो देख ले, क्योंकि basic concept पे ही ये क्वेश्चन होंगे, ठीक है। सो अगर मैं पहला क्वेश्चन इसलिए ग्राफ के अकॉर्डिंग दिखा दे रहा हूं, X, X dash, Y, Y dash, ऐसा ही मानते थे। इक्वलाइज मतलब इक्वल में one two three four five six seven eight, minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, positive में, ठीक है, नेगेटिव में। सो ये क्या है, minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, minus seven, minus eight, one two three four five six seven eight, जो ऊपर तक जा रहा। अब क्वेश्चन देख लेते हैं। Show that the point A A, A A का मतलब, ए ए का मतलब ये कहां पे लाई करेगा, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड या फोर्थ, ये फोर, चार क्वाड्रेंट है ना हमारे पास। ए मींस दोनों ये एब्सिसा और ऑर्डिनेट, मतलब एक्स वाला और वाई वाला, नहीं समझे, इसको यही तो कहते हैं, ये कोऑर्डिनेट कहलाता है, ये एक्स कोऑर्डिनेट, ये वाई कोऑर्डिनेट। तो हमारा वहां पे क्या है, ए ए, ए ए का मतलब ये एक्स का कोऑर्डिनेट कौन सा है, ए, वाई का कौन सा है, ए, यानी दोनों में कुछ नहीं है साइन, इसका मतलब पॉजिटिव, यानी प्लस प्लस इधर आता है, मैंने पहले भी बता दिया था। इधर क्या आएगा, माइनस प्लस इधर आता है, माइनस माइनस इधर आता है और प्लस माइनस इधर आता है। इस तरीके से वर्टिसेस या कोऑर्डिनेट आते हैं, ठीक है, कोऑर्डिनेट आते हैं। तो पहला है ए ए, तो वैल्यू तो नहीं दी हुई है, सपोज कर लेते हैं ए ए यहां पे यार कहीं ना कहीं पॉजिटिव टर्म्स है, इसलिए इसको ए पॉइंट मान लेते हैं, ए ए, ठीक है, ये रहा।
एक पॉइंट इधर मान लिया ए है, ये है ए ए। उसके बाद दूसरा माइनस ए माइनस ए। अब देखिए माइनस माइनस वाला यहाँ आ रहा है, ठीक है, मैं मान लेता हूं इधर माइनस ए माइनस ए, सही से लिख लेंगे। दूसरा है माइनस, देखिए एक माइनस वाला एक प्लस वाला है, अगर माइनस का प्लस कहाँ आएगा, कहीं ये आ रहा है इधर, यानी इसको मान लिया बी, इसको मान लिया सी, क्या आएगा ये माइनस रूट थ्री ए और रूट थ्री ए। तो ये तीन आ गए, ज्वाइन कर दीजिए इसको। देखिए हमें नहीं पता है ए बी सी की मान कितनी है, वैल्यू कितनी है, तो एक अंदाज में मैंने दिखाया है। इस तरीके का कहीं फिगर मैंने मान लिया, बन गया, अगर ग्राफ में ड्रॉ कर रहे हैं तो, ठीक है ना, कुछ इस तरीके का ही बनेगा, ठीक है ना। यानी इसको अगर मैं मिटा दूं, नॉर्मली अब बात कर रहा हूं मैं, ठीक है, ये तो रही ग्राफ की प्लॉटिंग, ये पहले आप देख लें, ठीक है। अब क्या कह रहा है क्वेश्चन में, ग्राफ प्लॉट करने के लिए दिखाना था इसलिए मैंने एक बार दिखा दिया। मैं क्या कह रहा था, ये ये रहा एक ट्रायंगल, क्या बनाया मैंने, ये इक्विलेटरल ट्रायंगल बनाया, ठीक है। अब इसमें पॉइंट लिख दिए मैंने। इक्विलेटरल ट्रायंगल का मतलब ये तीनों साइड बराबर होगी, और अगर इसका एरिया यहाँ पे लिखा है ना, साथ में एरिया भी निकालना है तो एरिया यहीं पे लिख देता हूं, कितना होता है root three by four A square. A क्या होता है, साइड, ये जो साइड है ना, यानी तीनों साइड बराबर आनी चाहिए, ये हमें शो करना है। लिखा ना यहाँ पे, show that the points A A minus A A minus root three A comma root three A are the vertices of an equilateral triangle. ये इसकी वर्टिसेस है, अगर वर्टिसेस हैं तो इनका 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 डिस्टेंस बराबर आना चाहिए इक्विलेटरल ट्रायंगल के लिए। तो ये पॉइंट क्या है वो लिख लेते हैं, कहीं भी कुछ लिख सकते हैं, ऐसा नहीं है कि मैं इधर ये लिखूं उधर ये लिखूं, ठीक है। अब हमारे पास तीन पॉइंट आ गए। अब डिस्टेंस अगर मेरे को निकालना हो, ये साइड निकालनी हो तो distance, distance formula मैंने क्या पढ़ रखा था, यहाँ लिख देता हूं मैं। distance formula हमने क्या पढ़ा था, जिसने नहीं देखी एक बार फिर कह रहा हूं देख ले, x two minus x one का square plus y two minus y one का होल स्क्वायर और रूट में, ठीक है ना, ये आएगा। तो हम ए बी निकाल लेते हैं, देखिए इसी फॉर्मूले से ए बी क्या हो जाएगा हमारे पास, इसको एक्स वन वाई वन मान लेता हूं, इसको एक्स टू वाई टू मान लेता हूं, तो क्या हो जाएगा माइनस ए माइनस ए का होल स्क्वायर, देखिए माइनस ए माइनस ए का whole square plus minus A minus A का होल स्क्वायर, और ये सब रूट में। अगर इसको देखूं माइनस ए माइनस ए कितना हो जाएगा, minus two A minus two A का होल स्क्वायर यही होगा, और प्लस ये भी कितना होगा, माइनस टू ए का होल स्क्वायर, और ये रूट में। अब ये कटेगा, ये माइनस में स्क्वायर हटेगा तो क्या हो जाएगा, टू टू जा फोर, माइनस टू मतलब फोर, और a square plus two two जा फोर, फोर ए स्क्वायर। ये कितना हो जाएगा, अगर देखूं फोर फोर दोनों में स्क्वायर यानी एट ए स्क्वायर रूट, ठीक है ना। अब क्या आएगा, इसको और कर सकते हैं क्या, ये इसका रूट बनता है क्या? देखिए रूट कैसे निकालते हैं, फैक्टराइज करके देखिए, टू फोर जा एट और टू टू जा, ये पेयर बन रहा है, यानी ये तो क्या स्क्वायर हो सकता है लेकिन ये नहीं बन रहा है। तो जो नहीं बनता उसको रूट में लिखते हैं और जो पेयर बनता है उसको बाहर लिखते हैं, ठीक है ना। और ए स्क्वायर है तो उसका रूट के साथ कट जाएगा तो वो भी बाहर आ जाएगा। सो आया क्या, टू रूट टू ए, क्या आया एक टू रूट टू ए। हालांकि हमें पता है इक्विलेटरल अगर है तो तीनों बराबर होगा, लेकिन हमें क्या निकाल के तो देखना है, शो करना है ना। तो ये निकल गया। अब इसमें निकालिए आप, इसमें निकालने के लिए ए सी लिखा है, ये लिख लेता हूं मैं, किसी को मान लो, इसको मान लेते हैं, चलिए a minus minus root three a, समझ आ रहा है, x one y one x two y two, या फिर x one y one x two y two, ठीक है। यहाँ पे ये एक्स टू वाई टू लेके कर रहा हूं मैं, ठीक है। क्या होगा इसका, a minus root three a का होल स्क्वायर, ये अलग है, कंफ्यूज नहीं होना, ये रूट में, ठीक है। सॉल्व करिए इसको, क्या होगा, ए माइनस माइनस प्लस, यानी a plus root three a का होल स्क्वायर यही बनेगा, plus a minus root three a का होल स्क्वायर। समझ में आ रहा है? खोल दीजिए बस, क्या करना है, इसको एक्सपेंड कर दीजिए, खोल दीजिए। ए प्लस बी का होल स्क्वायर बन जाएगा, ए माइनस बी का होल स्क्वायर बन जाएगा, ऐसा ही तो बनेगा। ओपन कर देते हैं इसको, क्या बनेगा, a square plus root three और ए का, ये क्या कहेंगे इसको, इसका अगर स्क्वायर करेंगे तो रूट में होता है, दो बार होता है, मतलब स्क्वायर होता है तो वो थ्री हो जाएगा, और ए स्क्वायर का तो ए, यानी three a square plus two a b होता है, तो ए ये है बी ये है, तो क्या हो जाएगा रूट थ्री ए स्क्वायर, सही है। उसके बाद प्लस अब इसका देखेंगे, इसमें क्या होगा, ए स्क्वायर फिर ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, ए स्क्वायर, ठीक है, माइनस टू ए बी, तो माइनस टू ए बी मतलब टू ए कितना है, ये ए बी कितना है रूट थ्री फिर ए, यानी इसको क्या लिख सकता हूँ, two root three a square, ए स्क्वायर, और उसके बाद ये क्या है अब A square minus two A B हो गया और बी स्क्वायर यानी माइनस माइनस रूट थ्री का, ये माइनस बारह है ना, माइनस ए स्क्वायर अगर करूंगा इसका तो क्या होगा, हम्म पूरे का अगर उसको माइनस मान के करूं तो इसका क्या होगा, थ्री ए स्क्वायर। तो ये आ गई पूरी वैल्यू। इस पर थोड़ा सा ध्यान देंगे, प्रैक्टिस करेंगे तब समझ में आएगा, ठीक है। सो कर लेते हैं इसको सॉल्व। क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर इधर है, ए स्क्वायर इधर है, ए स्क्वायर इधर है, ए स्क्वायर इधर है, कितना हो जाएगा, तीन चार चार पांच, पांच तीन आठ, कितना बन गया एट ए स्क्वायर। और टू रूट ए स्क्वायर और टू रूट ए स्क्वायर, देखिए एक प्लस में एक माइनस में कट गया तो इतना आया। तो अब देखिए क्या बचेगा, अभी अभी बताया था मैंने इसका क्या बन रहा था, टू रूट ए, तो ये देखिए ये भी आ गया टू रूट टू ए। अब एक बार इसके लिए भी देख लेंगे। सो इसको आप करेंगे, अब मैं बता दे रहा हूं, इसको आप करके देखेंगे और जब सॉल्व करेंगे ये भी आएगा टू रूट टू, क्या आएगा, ये भी टू रूट टू ए आएगा। बिल्कुल ऐसे ही होगा जैसे ये वाला हुआ है, जैसे ये वाला हुआ distance formula से, कोई दिक्कत नहीं है। खुद भी थोड़ा करना चाहिए ना, तभी तो कोशिश आएगी। आंसर मैंने बता दिया। इसको मान लेंगे क्या, किसी को भी मान लेंगे, चाहे एक्स वन वाई वन, चाहे इसको मान लेंगे एक्स वन वाई वन, ठीक है ना। distance formula जो लिखा ही है, x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, लगा देंगे अंडर रूट के साथ और सॉल्व कर देंगे। एकदम बस सॉल्व करना है हमें, एकदम देख के अलजेब्रा का जो एक्सप्रेशन आ रहा है ना उस पर थोड़ा सा ध्यान देंगे। अब देखिए जब ये तीनों बराबर आ रहा है, जब ये तीनों बराबर आ रहा है, so we can say that the given vertices are are क्या है, आर किसकी है ये, आर ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल, ठीक है ना, are the points of equilateral triangle, ये हम कह सकते हैं। उसके बाद हमें यहां बोल रहा था एक चीज, क्या एरिया निकालने। एरिया मैंने अभी अभी बताया था root three by four A square होता है। ए का मतलब मैंने बताया था साइड होता है। साइड हमारी कितनी आ गई थी, किसी की ले लो, इक्विलेटरल है, बराबर है, कितनी आती टू रूट टू ए, यानी इसकी जगह ए की जगह क्या लिखेंगे, ये वैसा ही ए की जगह क्या लिखेंगे, टू रूट टू ए, ये पूरा ए है स्क्वायर। सो ये क्या हो जाएगा, रूट थ्री बाई फोर, और टू टू का स्क्वायर क्या हो जाएगा फोर, और रूट टू का स्क्वायर क्या हो जाएगा टू, और ए का स्क्वायर क्या हो जाएगा ए का स्क्वायर, फोर से फोर कटेगा तो बचा क्या, आंसर क्या आएगा two root three A square. ये क्या आया, ये आया इसका इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया, ठीक है। सो क्वेश्चंस हमारे बहुत ज्यादा आसान हैं, कोई ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, इनको थोड़ा सा ध्यान देके फोकस करके कहेंगे। अब मैं इसी में दो चार बातें और बता दे रहा हूं जो क्वेश्चन बन रहे हैं।
एक क्वेश्चन और दिखा देता हूं, चलिए बता क्या देता हूं, क्वेश्चन ही दिखा देता हूं फिलहाल रखे हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन क्या कहता है, show that the points one one minus two seven three minus three are collinear. देखिए कॉलिनियर क्या होता है, कॉलिनियर पॉइंट मैं आपको बता दूं, सपोज करिए एक स्ट्रेट लाइन है, ठीक है। अब इस स्ट्रेट लाइन में ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, ये सी पॉइंट है, सपोज कर लीजिए यहाँ पे, यानी एक ही स्ट्रेट लाइन, एक ही स्ट्रेट लाइन पे क्या होगा, ये सी डी ई जितने भी पॉइंट आ रहे हों वो सब क्या कहलाएंगे, कॉलिनियर हैं। यानी स्ट्रेट लाइन पे जितने भी पॉइंट लाई करते हो सो वो सब पॉइंट क्या होंगे, कॉलिनियर होंगे। सो यही हमें यहाँ पे दिखाना है, तो देखते हैं। अब देखिए यहाँ पे मान लेता हूं मैं ए मान लेता हूं क्या वन वन, बी मान लेता हूं क्या माइनस टू सेवन और सी मान लेता हूं क्या थ्री माइनस थ्री। इस तरीके से ये तीन पॉइंट गिवन है, ठीक है। पॉइंट मान लिया मैंने बी सी, बीच में मान लेता हूं कहीं ए, ध्यान देना बी सी क्या, बी क्या है मेरा माइनस टू सेवन, कहीं भी कुछ भी मान सकते हैं, ठीक है, क्योंकि गिवन और कंडीशन नहीं है। सी क्या माना है मैंने थ्री माइनस थ्री और ए क्या है मेरा वन और वन। ये पॉइंट गिवन है, ठीक है, एक स्ट्रेट लाइन पे ध्यान देना। अब हमें अगर ये कॉलिनियर प्रूफ करने हैं सो हमें क्या दिखाना पड़ेगा, पहले इनकी वैल्यू देखेंगे, इसकी डिस्टेंस क्या निकल रहा है पहले तो ये बता दूं मैं, है ना। हमें अगर कॉलिनियर प्रूफ होगा तो बीसी बराबर क्या होगा, ए बी प्लस, एक second, A B plus A C, यही तो निकलेगा। बी सी ये पूरा वाला इसके और इसके बराबर होगा, ठीक है ना, तभी तो वो उसी पॉइंट पर आया है, है ना। अगर एक ही पॉइंट पे आएगा तभी तो हम कह सकते हैं कॉलिनियर है। तो कोलिनियर के लिए अब पहले तो इसका डिस्टेंस और इसका डिस्टेंस देखते हैं, अगर बराबर आ रहा है प्लस करने के बाद बीसी आ रहा है, then क्या है ये, हाँ है। तो निकालते हैं पहले ए बी, ए बी, ए और बी देखते हैं, ठीक है। कुछ भी मान लीजिए, इस वाले को एक्स टू मान लेता हूं, इस वाले को एक्स वन मान लेता हूं, ठीक है। Square plus seven minus one का स्क्वायर, समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है तो कमेंट कर दीजिएगा। माइनस थ्री का स्क्वायर मतलब नाइन, सेवन से वन क्या मतलब सिक्स का स्क्वायर मतलब थर्टी सिक्स, ठीक है ना। थर्टी सिक्स ये आया, थर्टी सिक्स और नाइन कितना हो गया, फोर्टी फाइव आ रहा है समझ में? फोर्टी फाइव को आप कर सकते हैं क्या? फाइव नाइन जा और थ्री थ्री जा। देखिए मैंने बताया था अभी इनका पेयर बन रहा है, डेट मीन्स ये क्या हो, ये बाहर और जिसका नहीं बनता है वो अंदर। एक तो आ गया ये, क्या आया ये? ए बी आया, ए बी आ गया। उसके बाद अब ए सी देख लेते हैं, ए सी देख लेते हैं। फिर क्या मानू मैं, थ्री माइनस वन का square plus minus three minus one का स्क्वायर, रूट में चल रहा है, ध्यान रखेंगे। थ्री से वन गया टू, टू का square four plus minus three minus one minus four, minus four का स्क्वायर सिक्सटीन, और ये रूट में कितना होगा, बीस रूट में। बीस का अगर करेंगे तो कितना होगा, टू टेन जा एंड टू फाइव जा। अब फिर बन रहा है तो ये फिर क्या आ रहा है, देखिए दो ये बाहर हो जाएगा, इसका मतलब दो बाहर और रूट इधर, तो एक आया ये, ध्यान देना। अब ए बी निकल गया, ए सी निकल गया, अब क्या निकालेंगे, अब बी सी निकाल के देखते हैं। ठीक है, ये क्वेश्चन ऐसा ही है, हमें distance formula का यूज करके जो फिगर बन रहे हैं हमारे टू डी हैं इस समय, आगे क्वेश्चंस हैं और जिसमें थ्री डी फिगर भी कई बार पूछ ले जाते हैं, लेकिन फिलहाल आपका टू डी फिगर्स है, जैसे पैरेललोग्राम हो गया, ट्रायंगल हो गया, सर्कल हो गया, सरकम सर्कल हो गया, तो इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। जैसे अभी कोलिनियर वाला है, देख लेते हैं क्या है। सो बीसी बताइए मेरे को क्या बनेगा, थ्री माइनस माइनस टू का होल स्क्वायर, देखिए ना एक्स वन वाई वन या x two y two x one y one, ऐसे मान लीजिए। मैंने पहले ही बोला जो मर्जी मानना चाहें, माइनस सेवन का होल स्क्वायर, ठीक है। सो ये क्या हो जाएगा अब बताना, थ्री माइनस माइनस प्लस कितना हो जाएगा, तीन दो पाँच, पाँच का स्क्वायर कितना होगा पच्चीस, प्लस माइनस माइनस प्लस सात तीन दस, दस का स्क्वायर मतलब सौ, कितना बनेगा सौ। अब इसको करेंगे कितना आ जाएगा एक सौ पच्चीस। अब बताइए एक सौ पच्चीस का अगर मैं कर रहा हूं तो कितना होगा, फाइव टू जा टेन और फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ये तो आ गया, लेकिन जो नहीं आया वो भाई अंदर, तो ये रहा। देखिए एक आया ये, एक आया ये, एक आया ये। अब गिवन कंडीशन अगर ये सेटिस्फाई कर रही है सो ये कोलिनियर में है, अदरवाइज नहीं। सो देखिए बीसी क्या है हमारे पास फाइव, ये है सही है। अब देखिए A B plus A C कितना बन रहा है, ए बी कितना है इतना ही है, ए सी कितना है इतना ही है, तो ये क्या होगा थ्री रूट फाइव और टू रूट फाइव कितना होगा फाइव रूट फाइव, तो बन रहा है कि नहीं। सो बस that means ये क्या है, ऑल these points किसमें है, the given points are in collinear. बस ये बातें लिखनी है, क्वेश्चन कुछ नहीं है, बहुत इजी से क्वेश्चन है बस, ठीक है ना।
बहुत आसान सा चैप्टर है, बस घबराना नहीं है, आराम से कर लेंगे हम। अगर दिक्कत आ रही है कमेंट करिए तो मैं आपको इसको और स्लोली कराऊंगा, ठीक है। अब ये क्वेश्चन एक और है, आ, क्या था, वन था, ठीक है। Show that the four point, ये फोर पॉइंट गिवन है 0 minus 1 6 7 minus 2 3 and 8 3 are the vertices of a rectangle. एक रेक्टेंगल की वर्टिसेस है एंड फाइंड इट्स एरिया, ठीक है। जब एक रेक्टेंगल बन रहा है, मैं बता दूं, ये रहा, ठीक है, ये साइड, ये साइड, ये साइड, ये साइड क्या होती है, इक्वल होती हैं, ठीक है ना। रेक्टेंगल की अगर बात करें तो 90 डिग्री के एंगल बनते हैं, ठीक है ना। और एरिया की अगर बात करूं तो एल इंटू बी होता है, ठीक है। और पैरेललोग्राम कई बार आ जाता है क्योंकि कई रेक्टेंगल पैरेललोग्राम भी होते हैं। ये देख लेते हैं क्या कंडीशन है। अगर पैरेललोग्राम हो जाता है तो उसका एरिया क्या बनता है, बेस इंटू हाइट। ये बेस होगा, ये हाइट मान ली जाती है, घूम फिर के वही हो गया एल इंटू बी, ठीक है ना। और तो देख लेते हैं क्या बन रहा है। फिलहाल तो पॉइंट मान लेते हैं, आप देखिए, ठीक है। ये तो मैं आपको एक कंडीशन थी वो बता दिया, क्वेश्चन फिगर इनमें और आते रहेंगे। एक रेक्टेंगल है, थोड़ा सा स्क्वायर नहीं बनाना है इसलिए इसको इस तरीके से लेंगे, ठीक है। ए बी सी डी, क्या पॉइंटर लिखना चालू करते हैं, जीरो माइनस वन, दूसरा कितना है सिक्स सेवन, तीसरा कितना है माइनस टू थ्री, चौथा कितना है एट थ्री। देखिए कुछ नहीं करना है, सबका डिस्टेंस निकाल देंगे। क्या निकाल देंगे, डिस्टेंस। मैंने बता चुका हूं तो एक बार फिर से दिखा देता हूं। क्या होता है, x two minus x one का square plus y two minus y one का होल स्क्वायर और रूट, ये रहा, बस इतना सा ही काम है। सो देखेंगे, अगर मैं निकाल रहा हूं ए बी, ठीक है, मैं क्या निकाल रहा हूं, ए बी निकाल देता हूं पहले, क्या हो जाएगा इसमें, कुछ भी मान लो, चाहे इसको एक्स टू मान लो, चाहे इसको एक्स टू मान लो, चाहे इसको एक्स वन, चाहे उसको एक्स वन, ठीक है ना। सिक्स माइनस जीरो का square plus seven minus minus one का होल स्क्वायर। सो ये हो गया, क्या बनेगा, सिक्स से जीरो जाएगा मतलब सिक्स, सिक्स का स्क्वायर कितना हो जाएगा thirty six plus seven minus minus plus हो गया, यानी seven plus one eight, eight eight जा सिक्सटी फोर। अब ये कितना आएगा, साठ तीस नब्बे, नब्बे और एक दस सौ, सौ का कितना होता है, सौ का कितना स्क्वायर रूट होता है दस, यानी ये कहानी आई दस पे। इसका डिस्टेंस ये कितना निकला दस। दूसरा देख लेते हैं, एडी देख लेते हैं। एडी एट माइनस जीरो का whole square plus three minus minus one का होल स्क्वायर। इसको थोड़ा सा फोकस करते हुए चलेंगे हमेशा, वरना कहीं गड़बड़ आ गए तो पूरा आंसर गलत हो जाए। एट एट जा sixty four, three minus minus one लिखा, यानी minus minus plus three plus one कितना हो जाएगा फोर, फोर का स्क्वायर फोर फोर जा सिक्सटीन। सो ये कितना हो जाएगा, ये कितना होगा छः, कितना हो जाएगा छः सात सत्तर और एक अस्सी, अस्सी बन जाएगा। सो अस्सी का मैं क्या कर सकता हूं, अगर नहीं बनता है तो देखेंगे कितना होगा फोर्टी, कितना होगा ट्वेंटी, कितना होगा टेन, कितना होगा फाइव। ये बन रहा है, ये बन रहा है, जो नहीं बनता है उसको रूट में लिख देते हैं, अभी बताया मैंने। जो बन रहा है उसका एक लिखते हैं यानी टू, और इसका टू, तो ये क्या होगा फोर, मल्टीप्लाई करके तो एक तो ये आया इस साइड का। बीसी देख लेते हैं, बीसी क्या आएगा माइनस टू माइनस सिक्स का square plus three minus seven का स्क्वायर, रूट में करते रहेंगे, ठीक है। देखिए ध्यान देंगे, ठीक है, बहुत आसान है, आप भी प्रैक्टिस साथ में करते रहें। तो क्या हो जाएगा माइनस एट, माइनस एट का स्क्वायर क्या होगा फिर सिक्सटी फोर, तीन से सात गया, ऐसा होगा नहीं, यानी सात से तीन गया, सात तीन गया चार, माइनस चार का स्क्वायर फिर सोलह आया, सो ये कितना आया रूट अस्सी, यानी फोर रूट फाइव। भाई ये तो बराबर ही आएगा, अभी बताया था मैंने, तो वैसे ही आएगा इसका भी बराबर, आप इसका निकाल के देख लेना डी सी, यानी ये भी कितना आएगा टेन आएगा, ये भी कितना आएगा टेन आएगा। सो, हमें क्या निकालना था, show that the four points are the vertices of a rectangle. अभी बताया मैंने वर्टिसेस ऑफ ए रेक्टेंगल अगर होता है सो वो क्या होता है, उसमें opposite sides are equal. So here we can see that these opposite, opposite sides are here what equal. So we can say that the given vertices are in a rectangle, ठीक है ना। सो ये हम कह सकते हैं। ये तो रही बात रेक्टेंगल की। अब आया find also its area. Area अगर निकालना है तो ऐसे भी निकाल सकते हैं, सीधा सीधा क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई फोर रूट फाइव, और कुछ थोड़ी करना था, बस फोर्टी रूट फाइव, ये रहा इसका एरिया, बस इतना सा काम है, ठीक है। अब कुछ क्वेश्चन और हैं उनको देख लेते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। तो अब हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन क्या लिखा है इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं। लिखा है यहाँ पे if P Q R S तीन पॉइंट गिवन है, ठीक है ना, P Q R S be four points in a plane, कोई एक प्लेन पे चार पॉइंट ये गिवन है। Show that the P Q R S is a rhombus, ये हमें बताना है कि P Q R S rhombus है बट not a square, लेकिन ये स्क्वायर नहीं है। ऑल्सो फाइंड इट्स एरिया। देखिए रोम्बस और स्क्वायर में एक डिफरेंस है, मैं इतना सा दिखा देता हूं। ये क्या है, ये फिगर में कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है, ये रोम्बस है, ये स्क्वायर है, दोनों में ये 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 चारों साइड बराबर है। पहले दिखा दूं फर्क क्या है, ये डायगोनल्स का, इसके डायगोनल्स बराबर होते हैं, इसके डायगोनल्स बराबर नहीं होते हैं, ये फर्क है, ठीक है ना। और इसका एरिया क्या होता है, हाफ ऑफ डायगोनल्स का प्रोडक्ट, और इसका एरिया क्या होता है, साइड स्क्वायर। सो अब क्वेश्चन जो कह रहा है उसको समझ लेते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है ये तीन पॉइंट्स प्लेन में दिए हुए हैं, जो बताना है हमें ये रोम्बस है, ठीक है। तो रोम्बस के लिए मैं ऐसा ड्रॉ कर लेता हूं, पॉइंट लिख लेता हूं पी क्यू आर और एस। अब पॉइंट क्या है वो लिख लेता हूं मैं, टू माइनस वन, क्यू क्या है थ्री फोर, आर क्या है हमारे पास यहाँ पे minus two three, and S क्या है यहाँ पे माइनस थ्री माइनस टू। अगर ये प्रूफ करना हमें ये रोम्बस है, है या नहीं है, सो उसके लिए क्या हमें पहले तो साइड देखनी पड़ेगी कितनी आ रही है, क्या सभी इक्वल आ रही हैं या नहीं आ रही हैं, ठीक है ना। जब इक्वल आ जाए तो वो तो ऑटोमेटिकली प्रूफ हो जाएगा क्या ये रोम्बस है, लेकिन उसमें भी क्या है अभी स्क्वायर है, तो उसके लिए क्या फिर ये डायगोनल्स भी देखा जाएगा। पहले तो इसकी साइड देख लेते हैं, क्योंकि क्या पैरेललोग्राम वाली कहीं कंडीशन ना बन जाए, उसमें क्या होती है ये अपोजिट साइड इक्वल होती है, ये अपोजिट साइड इक्वल होती है, ठीक है ना। सो इसको देख लेते हैं, पहले पी क्यू निकाल लेते हैं। क्या हो जाएगा, थ्री से टू माइनस करा उसका square plus four minus minus one का स्क्वायर। ध्यान से करेंगे, इसमें कई बार कंफ्यूज और गड़बड़ कर लेंगे। थ्री से वन टू गया वन, वन का square one plus four minus one minus one क्या हो जाएगा फाइव, फाइव का ट्वेंटी फाइव स्क्वायर, तो ये कितना आया root twenty six. Root twenty six को हम क्या लिख सकते हैं, ऐसा ही लिखा जाएगा, है? नहीं होगा, ये नहीं होगा, पी क्यू होगा। अब क्यू आर देख लेता हूं मैं, कितना लिखूंगा मैं, थ्री माइनस माइनस टू का square plus four minus three का स्क्वायर, कितना हो जाएगा थ्री माइनस टू, ये कितना हो जाएगा माइनस माइनस प्लस यानी फाइव, फाइव का square twenty five plus one, तो ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स फिर आ गया। अगला देख लेता हूं आर एस, आर एस क्या हो जाएगा minus two minus minus three का square plus three minus minus two का square, three minus minus two का स्क्वायर, ठीक है भाई, इसमें क्या गड़बड़ तो नहीं आया कहीं? माइनस माइनस प्लस, तीन से दो गया, वन का स्क्वायर यानी वन, प्लस प्लस ध्यान देंगे, three minus minus plus five, twenty five, फिर कितना आया रूट ट्वेंटी सिक्स। क्या बच्चा P Q Q R R S S P निकाल लेते हैं, पी एस जिसको कहते हैं हम। क्या हो जाएगा इसमें, टू माइनस माइनस थ्री का square plus minus one minus minus two का स्क्वायर। समझ में आ रहा है ना सब कुछ? क्या कर रहा हूं मैं, X two minus X one, Y two minus Y one, किसी को दो पॉइंट पे अगर हम करते हैं, इसलिए कह रहा हूं जिसने नहीं देखा है वो कॉन्सेप्ट वाली वीडियो देख ले। कितना हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस थ्री और टू कितना हो जाएगा फाइव, फाइव का square twenty five plus two minus one one, तो ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स। देखिए अब इसमें ये चारों क्या आ रहे हैं, बराबर आ रहे हैं। क्या आ रहे हैं, P Q equals to Q R equals to R S equals to P S, कितना आ रहा है ट्वेंटी सिक्स। पहले तो ये हमें पता चल गया। अब देखते हैं ये कितना आ रहा है इसके डायगोनल्स। तो पी आर निकालते हैं पहले, पी आर, पी आर कितना आएगा भाई, माइनस टू माइनस टू का whole square plus three minus minus one का होल स्क्वायर। ध्यान से करेंगे, ठीक है। कितना हो जाएगा, टू टू जा माइनस टू माइनस टू कितना हो जाएगा, फोर माइनस फोर फोर जा sixteen plus minus minus plus plus कितना थ्री फोर, फिर हो जाएगा सिक्सटीन। सो ये कितना आ गया रूट बत्तीस, सोलह दूनी बत्तीस। अगर इसका देखना चाहो तो हटेगा, है तो फोर आया और रूट टू अंदर। ऐसा ही करते हैं, ये चीज देख लीजिएगा, बार बार मैं इसलिए करके दिखाता हूँ, डायरेक्ट नहीं करता। ये क्या निकला पी आर। अब क्यू एस देखिए भाई, एक डायगोनल देख लिया, क्यू एस देख लीजिए भाई। क्यू एस के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, ठीक है, थ्री माइनस माइनस थ्री का स्क्वायर ये कर रहा हूँ ना, और फोर माइनस माइनस टू का होल स्क्वायर रूट में क्या हो जाएगा, थ्री माइनस माइनस प्लस तीन तीन छः, छः तीन कितना हो जाएगा छत्तीस, इसका स्क्वायर करा, माइनस माइनस प्लस, फिर ये कितना छः, छः छः, फिर कितना होगा छत्तीस, कितना हो गया छत्तीस छत्तीस बहत्तर, बहत्तर, यानी ये कितना आएगा, कितना आएगा अगर करूंगा कितना आएगा टू थर्टी सिक्स और सिक्स सिक्स जा, यानी सिक्स रूट टू, ऐसे देखते हैं सिक्स रूट टू। अब देखिए भाई साहब, एक आ रहा है फोर रूट टू, एक आ रहा है six root two diagonals. So ये डायगोनल्स क्या है आपस में बराबर तो नहीं आ रहे हैं, that means क्या है, the given figure is a rhombus not a square. So अगर ये रोम्बस है तो एरिया ऑफ रोम्बस क्या होता है, एरिया ऑफ रोम्बस क्या है, Half into D one into D two मतलब first diagonal second diagonal. So half ये है फर्स्ट डायगोनल के four root two into six root two, so कितना आ जाएगा, सिक्स फोर जा twenty four by two, root two root two into two, तो बचा कितना ट्वेंटी फोर। तो आंसर कितना आया इसका ट्वेंटी फोर। तो distance formula बस इसी तरीके के कुछ और क्वेश्चन दिए गए हैं, आप उसको देख लेंगे। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगे थे मैंने यहाँ पे कराए, अगर कुछ क्वेश्चन छूट रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अब सेक्शन फॉर्मूला की बात है, नेक्स्ट पार्ट में मैं सेक्शन फॉर्मूला से रिलेटेड क्वेश्चन लेके आऊंगा, ठीक है। सो जिसने भी वीडियो नहीं देखी लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, और कोई दिक्कत है तो उसको कमेंट भी कर सकते हैं आप, ठीक है। सो आगे मैं इस टेंथ क्लास की सीरीज को मैं बहुत जल्दी उम्मीद कर रहा हूं आपके बोर्ड एग्जाम से पहले मैं कंप्लीट करा दूं, ठीक है। और रिवीजन तो हमारा साथ ही साथ चल ही रहा है और बेहतर रिवीजन भी मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा, ठीक है। सो मिलते हैं फिर बहुत ही जल्दी, तब तक के लिए good bye, thank you and जय हिंद।